हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब स्वागत करते हैं मेरी योटूब चैनल और आप सभी का आज हम बनाएंगे छोले की सबजी तो चलो बनाते हैं छोले की सबजी बनाने के लिए हमने ये एक कप या कोई भी कटोरी ले लेंगे एक कटोरी हमने ये छोल लिया है, इसको हमने सुबह ही विगो दिया था, नुर्मल पानी में विगोया है, इसमें हमने मिटा सोडा बिलकुल नहीं डाला, केवल आधा चमच नमक और एक टीस्पून हमने हल्दी पाउडर डाला, इसलिए इसका कलर है, वो थोड़ा सा पीला प हावन युकर ले लिया है, अब हम इसमें डालेंगे, दो-तीन हमने लोंग ले लिए ये डाल देंगे, दो टुकड़े हमने डाल चिनी के लिए हैं, ये डाल देंगे और साबुत ली है हमने 3-4 काले मिर्सी ये भी डाल देंगे इसमें मोटी वाली जो इलाची होती है वो भी आप डाल सकते हैं तेल्स पत्ते भी डाल सकते हैं और एक मेने लिए ये हरी वाली इलाची इसको भी हम इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा इसमें डालेंगे पानी ज जादा ताइम दी लगएगा इसमें दो दिन शीटी में पकर तयार हो जाएंगे पानी हमने डाल दिया है इतनाई पानी डाले जो छोलूक से उपर तिर जाए बस इतनाई पानी डाले और साथ में डाल देंगे इसमें आदी छोटी चमत नमक बिल्कुल थोड़ा सा डाला है एक टी स्पून ओईल आई डालेंगे अब हम इसको उबाड लेंगे हम इसको उबाड लेंगे इसमें हम चाय पती का कोई भी पानी नहीं डालेंगे ऐसे ही बनाएंगे ऐसे ही हमारे जो छोले हैं बोतीस पेश्टी और स्वादिश्ट बनेंगे तो अब हम कुकर को पड़ेंगे बन और तीन सिटी आने तक इसको पका लेंगे तीन सिटी लग चुकी है अब हम खोल के देखेंगे सिटी हमने निकाल दी है कुकर की कारी छोले हैं वह बिल्कूल बनके तयार हो गए हैं एकदम पक चुके हैं एक हम लेके देखेंगे इस पर कारी यह देखो एकदम से अच्छी तरह पक गए हैं अब हम इसको रप्ती साइड में और हम लेंगे एक कडाई कडाई हमने ले लिए इसमें डाल देंगे ओए तोले की सब्जी के लिए दाल दिया है तोले की सब्जी में ऑल थोड़ा ज़्यादा ही पड़ता है और सब्जी से कखंगा सा ओल है वह जरम हो चुका है अब हम इसमें डाल देंगे एक छोटी चमल जीरा और थोड़ी सी साथ में डाल देंगे जीरा है वो तड़कने लगा है अब हम फोले की सबजी के लिए दो प्याज हमने मिक्स में ग्राइंड करके रख लिया था और दो इसमें हरी मिर्च है अब हम इसको सबसे पहले प्याज को बूल नेंगे दगदरा पीसा हमें ज्यादा बाद पीछा है दगदरा जब पेट बनाएंगे तो पेट है वो अच्छा एगा प्याज का कि अब हम इसको दिरे-दिरे बूल देंगे प्याज है वो भूल सुका है हलका साथ कड़र हो चेंज हो गया है और अब हम प्याज दिमने के बाद आलेंगे जो हमने टमाटर लिया था एक बड़ा साइज का वो डाल देंगे और अब इसको भी दो टे मील पकाएगे मारा टमाटर भी है वो पक चुका है अब हम इसमें डाल देंगे मसाला मसाला हमने रिखनिया पाउडर एक चमट पूर्ची पाउडर और आदा चमट से भी पाउडर ये मसाला तयार किया है तो इसको हम डाल देंगे और साथ में डाल देंगे हमने जो लसुन और अद्रक का तो पेश्ट पैयार किया था तो कि वो भी इसके साथ ही आप इसको पहले भी डाल सकते हैं यदि मसाले में हम उपर से इसको डाले ले तो इसको अच्छी आएगी और पेश्ट भी बढ़ेगा सबसीता अब इसको हम मसाले में खोड़ा सा पानी डाले और दूटे पका लेए तो मसाले में खोड़ा सा पानी डाल दिया है इन सब को एक साथ पका लेएगी इसमें डाल देंगे अब हम छोड़नों को बिल्कुल नहीं दोएंगे क्योंकि हमने अच्छी तरह दोके साफ पाने डाल के इसको पकाया था तो इसी में से निकाल के हम डाल देंगे सारे छोले हमने डाल दिये हैं अब पानी यदि आप इसमें ग्रेवी कम रखना चाहते हैं तो इसमें भी पका सकते हैं क्योंकि हमारे छोले हैं वो पके हुए हैं थोड़ा सा पानी डाल के अच्छी तरह पका लें अब हमने छोलो में जो पानी बचा था यह साफ है क्योंकि इ पाने उसमें निला देंगे और फिर वह आंपको थोड़ा सा कम लगें तो हल्का सा और डाल के इसको पका लेंगे पर ये ग्रेवी मेरे साथ से एकदम सही है तो अब हम इसको ढखन लगा के दो तिन मिंट के लिए पका देंगे अब हम डाल देंगे इसमें नमक, नमक है अपने स्वाद के अनुसार डाले क्योंकि हमने आदा चमच इसमें बिगोया तब भी हमने नमक डाला था और जब इसको हमने कुकर में उबाला था तब भी हम इसमें नमक डाला था, अब हम एक चमच छोटी चमच है वो नमक की डाल तोड़ा सा डाल देंगे हम गरम मसाला और थोड़ा सा डाल देंगे अमचूर पाउड जार्ट मसाला भी आप इसमें डाल सकते हैं अब हम इसको अपने के छोड़ देंगे तीन-चार मिनट हो चुके हैं आप छोड़ लेकि जो सब्जी है वो बनकर बिल्कुल तयार हो गई है इसको आप मीडियम फ्लेम पर ही पकाएं दिरे दिरे जब पकाएंगे कोई भी सब्जी हो तो बहुत टेश्की बनेगी और अब हम इसमें डाल देंगे उपर से थोड़ा सा हरा देंगे गेस की फ्लेम को कर देंगे पाएं हमारी सब्जी है वो बनके तयार हो गई है अब हम इसको सरू कर देंगे इस परकार आप छोले की सब्जी बनाओगे तो बहुती स्वादिष्ट और टेश्टी लगेगी इसमें ओयल भी ज्यादा नहीं है एकदम मसाले है वो एकदम सही है थोड़ा सा हम डाल देंगे इसमें हर्यदनिय के पत्ती इसे साथ इसको हम कर देंगे गानियस अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिए ठेंक